एक कहावत है Chambal की कि Chambal की जे बानगी बात करें दो टूक, एक हाथ में मूछ है एक हाथ बंदूक। मूछ यानी इज्जत। जब जब यहाँ इज्जत पर आँच आई है लोगों ने हथियार उठाए। जिन्हें न्याय नहीं मिलता था, पुलिस से न्याय नहीं या प्रशासन से न्याय नहीं मिलता था, तो बाबा के पास जाते थे और फिर बाबा उनकी मदद करते थे।
जो Man Singh डकैत थे उन्हें रॉबिन हुड नाम इसलिए दिया, अंग्रेज अखबारों ने उनको नाम दिया रॉबिन हुड। जब भी उनका मंदिर बना है और पूजा हो रही है, लोग पूज भी रहे हैं। महिला और बच्चों पर कभी अत्याचार नहीं किया। अगर जिसने भी अत्याचार किया तो वो बंदूक, उनकी बंदूक की गोली का निशाना हुआ। जैसे आज है कि कोई अधिकारी बनना है, आज कोई बनना है, तो पहले भी ये रहता हो कि अब भी डकैत बने भैया।
नमस्ते, सिद्धांत नाम है मेरा और हम इस समय खेड़ा राठौर में हैं। खेड़ा राठौर बाह विधानसभा जो है और ये जो आगरा की जो नौ विधानसभाएं हैं, फतेहपुर सीकरी और आगरा की, उसमें ये आती है विधानसभा। पास में ही लगता है राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा। जहाँ पे हम खड़े हैं खेड़ा राठौड़ में, यहाँ से आप थोड़ा एक आध किलोमीटर आगे चलेंगे तो Chambal नदी पड़ती है, एक दो किलोमीटर आगे, और Chambal नदी बहती है, उसके ठीक पार मध्य प्रदेश लग जाता है। मतलब UP के कई छोरों में से एक छोर पे हम खड़े हैं। लेकिन इस विधानसभा में, इस गांव में आने का प्रयोजन क्या है? आगरा से पचहत्तर किलोमीटर दूर, अस्सी किलोमीटर दूर यहाँ पे आने का मतलब क्या है? ये Man Singh का गांव है। कौन Man Singh? जो जो इतिहास में डाकू Man Singh कहे जाते हैं और जिनको स्थानीय लोग बागी Man Singh कहते हैं। Man Singh जो उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर उन्नीस सौ पचपन तक Chambal के बीहड़ों में सक्रिय रहे, गैंग बनाया, मुठभेड़ में उन्नीस सौ पचपन में मौत हुई, बेटे भी गैंग में शामिल थे तो बेटों की भी मौत हुई। और कहानी बहुत लंबी और लगी बझी सी है। Man Singh का मंदिर है और उनके पड़पोते यहाँ पे हैं जो उस कहानी को जितना जानते हैं, जितना सुनते आए हैं अपने पुरखों से, उतना बताने की कोशिश करेंगे। सर, बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। क्या नाम है आपका?
धीर सिंह राठौड़। धीर सिंह राठौड़।
धीर सिंह राठौड़। तो धीर सिंह राठौड़ मतलब खेड़ा राठौड़, मतलब यहाँ पे राजपूतों की संख्या ज़्यादा है क्या?
हाँ, ठाकुर ही है ज़्यादातर।
ज़्यादातर ठाकुर हैं यहाँ पे।
हाँ
अच्छा, तो आ, Man Singh की कहानी क्या है? मैं तो डकैत कहूँगा, आप कहिएगा बागी, हमको पता है, क्योंकि मैं एक बार और Chambal में हो के आया एक दो बार, तो मुझे यही सुनाई दिया, यही ट्रेडिशन होता है।
हाँ, नहीं तो वो बागी ही थे।
हाँ, आइए बताइए, कहानी बताइए, मैंने पूछा।
दादा Man Singh जी
हाँ,
उन्नीस सौ पैंतीस के आसपास बागी हुए करीबन।
पैंतीस के आसपास।
हाँ,
अच्छा, आइए बैठिए, बैठ जाइए आराम से। हाँ,
पंद्रह बीस साल गुरु चला अपना।
हम्म,
वो बागी होने का मुख्यतः कारण
आइए बैठिए। हम्म,
कुछ आपसी परेशानियां भी थी आपस में, ब्राह्मणों से झगड़े थे उस।
हम्म। ब्राह्मणों से झगड़े थे उनके।
हाँ, और ब्राह्मण ही अपने साथ थे गिरोह में सबसे ज़्यादा।
अच्छा, क्या झगड़ा था पता है आपको कुछ?
वो पानी आनी को लेकर पहले हो जा रही करते थे झगड़े आप।
कि यहाँ से पानी मत भरो, वहाँ से पानी मत भरो।
हाँ, वो धीरे धीरे बड़ी लड़ाई हो गई। तो पहली लड़ाई में हमारे दादाजी ठाकुर जसवंत सिंह मारे गए, मान सिंह जी के बड़े लड़के
उस समय डाकू नहीं बने थे मान सिंह जी।
जी, उस समय बागी नहीं थे।
अच्छा।
उसके बाद मान सिंह जी को जेल हो गई उसमें, जसवंत सिंह मारे गए उससे पहले जो लाठी चली थी ब्राह्मणों से, उसमें मान सिंह जी को जेल हुई। तो उसके बाद उनके बड़े लड़के बेहड़ कूद गए, जसवंत सिंह, जसवंत सिंह, तो जसवंत सिंह मारे गए, बागी हो गए,
कौन सा बड़े? अच्छा, बीहड़ कूद गए मतलब बागी हो गए। अच्छा, यहाँ पे बीहड़ कूदने का मतलब बागी हो जाना। अच्छा,
तो वो मारे गए। उसके बाद मान सिंह जी को जब देश आज़ाद हुआ तो वहाँ से छोड़ दिए गए सारे कैदी, तो उनको भी छोड़ दिए गए। उससे पहले उनके छोटे लड़के तो जो तीन लड़के और थे, जसवंत तहसीलदार सिंह, सूबेदार सिंह और धनवंत सिंह, ये लोग अपने भाई का बदला लेने के लिए जंगल में कूद गए, तो उनके साथ फिर मान सिंह जी भी चले गए।
बेटों के पीछे से पापा चले गए।
हाँ,
तो एक कहानी हमको लोग बताते हैं कि उन्होंने अपने किसी नौकर से कहा कि दुनाली लाओ और हवाई फायर करो।
नहीं, नौकर से नहीं कहा।
हाँ,
पहली लड़ाई जब कुएं पे हुई, हम हमारे मोहल्ले में ही एक रहते थे, अपने ठाकुर ही थे, वो बाहर नौकरी करते थे।
कुएं पे हुई पानी भरने को लेकर। हाँ।
तो ब्राह्मणों से झगड़ा था, तो बाबा ने कहा उस कुएं पे मत जाना, वहाँ ब्राह्मणों से झगड़ा है, अपने कुएं से भर लो। वो थोड़े झगड़ालू टाइप थे, तो उनने वहाँ जाके अपनी बल्लम गाड़ दी और पानी भरने लगे।
हम्म
जब ब्राह्मणों ने रोका तो वहाँ झगड़ा हो गया, झगड़ा हो गया तो उनकी मारपीट की, तो अपने यहाँ इधर से भी लोग पहुँच गए, तो वहाँ झगड़ा ज़्यादा होने लगा।
हम्म
तो अपने यहाँ एक नौकर रहता था
अच्छा,
दमरुआ, हाँ, तो वो अब टोपीदार बंदूक चलती थी उस समय, तो वो बंदूक लेके गया, जो मसाला भर के चलाए, भर भर के चलाई जाती है, तो उसने वो फायर कर दिया, तो उसमें एक ब्राह्मण और एक बढ़ई दो मारे गए वहाँ।
दमरुआ। अच्छा, टोपीदार बंदूक मतलब? अच्छा, भरमा जिसको कहते हैं।
तो वहाँ से ये लोग फरार हो गए, जसवंत सिंह जी।
अच्छा, पहली बार वही तभी बीहड़ में कूदे।
हाँ, वो पहले उसमें मान सिंह जी को जेल हो गई थी।
अच्छा, उसी में जेल हुई है, ठीक है। और उसके बाद ती, बाकी तीनों भाई भी, जसवंत जी की मौत हुई, तीनों भाई भी कूद गए। आप किन के वंशज हैं जसवंत चारों भाई में से?
मान सिंह जी के जो बड़े लड़के थे जसवंत सिंह जी उनके।
जी, आप उनके वंशज हैं, मतलब जो सबसे पहले बीहड़ में कूदे थे। ठीक है। ये फिर उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर पचपन तक लोग बताते हैं कि वो बीहड़ में रहे।
और कितने केस वगैरह दर्ज हुए उनके ऊपर, क्या कहानी है?
केस तो ये पुलिस झूठे भी लगा के रख देती है, उसमें तो कोई ज़्यादा सच्चाई नहीं। जो अपने से झगड़ा था वो कुछ लोग मारे गए और या पुलिस ज़्यादातर मारी गई, क्योंकि जो पुलिस पीछे जाती थी तो गोली चलती थी। मान सिंह जी का उनका हमारे गिरोह में ये नहीं था कि हम भागें, भागी पुलिस पीछे आ रही, पुलिस गोली चला रही तो अपन भी गोली चला रहे, तो उसमें पुलिस ज़्यादा मारी
घर में तस्वीरें वस्वीरें हैं लोगों की? घर में आपके पास दिखाइएगा यार मुझे।
गई। मंदिर में ही है।
अच्छा, मंदिर में ही है, आइए ये देखते हैं, मंदिर में चलते हैं, बात करते हैं। तो मंदिर कब बना उनके याद में मान सिंह जी का?
उन्नीस सौ पचासी में जब तहसीलदार उनके सबसे छोटे लड़के जेल से छूट के आए,
पचासी में बना। हाँ, सरेंडर किया था उन्होंने?
नहीं वो पकड़े गए थे मध्य प्रदेश में, गोली चली तो उनके पैर में गोली लगी थी, पुलिस ने मारने की भी कोशिश की, लेकिन एसएफ वालों ने उनको बचाया। उन्होंने कहा मैं शेर को पकड़ा तो शेर को जिंदा लेके जाऊंगा।
अच्छा। और अब इसके बाद मान सिंह जी पचपन में मुठभेड़ में ख़त्म हुए, बाकी दोनों कितने कितना बड़ा गैंग बना लिया था उन्होंने? गैंग का क्या साइज था, क्या था?
गैंग में करीब पचास आदमी थे।
पचास आदमी का गैंग।
हाँ, वैसे तो ज़्यादा थे। उसमें पहले अपने के गिरोह में रूपा पंडित जी अपने कुल पुरोहित थे, वो अपने साथ थे।
कुल पुरोहित माने गैंग में शामिल हो गए।
हाँ, और अपने नगर आके लाखन सिंह तोमर वो भी अपने गिरोह में थे। लेकिन रूपा और लाखन में ठाकुरवाद ब्राह्मणवाद पे झगड़ा होता था, तो बाबा ने लाखन को कहा तुम अपने गिरोह अलग कर लो, क्योंकि ये हमारे कुल पुरोहित हैं, इन्हें तो नहीं छोड़ पाएंगे।
बाबा ने कहा कि रूपा पंडित को नहीं छोड़ेंगे, तुम अपना लाखन अपना तुम अपना कर लो।
हाँ नहीं, एक आध मारे मारे जाओगे यहाँ आपस में। तो फिर लाखन सिंह ने अपना गिरोह अलग कर लिया था उस समय।
अच्छा।
जी, जब बाबा फरार थे, जब तक जिन जीवित थे तब तक ठाकुरवाद ब्राह्मणवाद कोई बात नहीं चला, सभी जातियां कोई दिक्कत नहीं रही। जब मानसिंह बाबा खत्म हो गए, जब रूपा पंडित जी को गिरोह का चार्ज मिला, उसके बाद ये लाखन सिंह में और इनमें झगड़ा चला, ठाकुरवाद और ब्राह्मणवाद उस समय शुरू हुआ।
अच्छा, ये बताइएगा कि जब ये लोग बीहड़ में रहते थे, बीहड़ एकदम गांव के पीछे ही आपका बीहड़ शुरू हो जाता है,
घर से नीचे लगा ही है अपना बेटा।
घर से नीचे लगाई हुआ है जो घर पुलिस ने तोड़ दिया था।
हाँ,
तो अब वो बीहड़ जो है वो क्या मतलब ऐसे, मतलब आप ऐसे ऐसे बताइए जैसे आप किसी शहर के एक आदमी बंदे को बता रहे हैं जिसको नहीं पता बीहड़ में क्या होता था, है ना? तो क्या जब वारदात करने के बाद वापस आते थे, कभी का आराम करने घर पे वापस आ पाते थे कि बीहड़ में फिर रह गए तो रह गए?
नहीं पहले तो बेहड़ में ही घर पे ही रहते थे शुरू में, जब पुलिस ज़्यादा पीछे पड़ गई फिर नहीं आए वापस, फिर तो जंगल में ही रहना पड़ा।
हाँ। अच्छा। हाँ।
शुरुआत में जब फरार हुए उस समय तो घर ही रहते थे, पुलिस आती थी तो अपने निकल जाते थे बाहर।
मंदिर दिखा दीजिए, मंदिर और तस्वीरें दिखा दीजिए, आइए। तो ये मंदिर है मान सिंह जी का। किसकी किसकी मूर्ति लगी है सर? ये मान सिंह जी हैं लेफ्ट में जो मैं समझ पा रहा हूँ, बाएं तरफ।
और दादी हैं श्रीमती रुक्मणी देवी जी।
क्या नाम था? मान सिंह जी की पत्नी। अच्छा।
ये दोनों लोगों की मन, क्या मंदिर बना एक सौ पचास उन्नीस सौ पचासी में।
पचासी में बनाया गया।
और ये है Man Singh जी की फ़ोटो।
हाँ।
अच्छा। और ये कौन है? तहसीलदार।
ये ठाकुर तहसीलदार सिंह की सबसे जो हाँ जी।
ये सबसे छोटे बेटे जो पकड़ा गए थे पैर में गोली लगने पर। अच्छा। और ये कौन है?
ये भी तहसीलदार सिंह की है।
अच्छा तहसीलदार जी की है। अच्छा। और ये साथ में कौन है?
ये जसवंत सिंह के बड़े लड़के सबसे बड़े यहाँ बड़े लड़के भारत सिंह जी दादाजी।
ये सबसे बड़े लड़के। सबसे बड़े लड़के के बड़े लड़के। अच्छा मतलब आपके दादाजी के सबसे बड़े लड़के। तो आ, आ, ये आपके बड़े पापा हैं मतलब है ना?
हाँ हाँ।
ये आपके बड़े पापा हुए। क्या कहानी है इनको? इनकी इस फ़ोटो की क्या कहानी है?
ये जंगल से ही चले गए थे जब तहसीलदार जी हाँ उस समय जी गैंग में थे उस समय।
तो ये गैंग में थे ये? ये गैंग में थे? अच्छा क्यों चले गए थे?
वो दादाजी से कुछ झगड़ा हुआ इनका जब तहसील हाँ जब तहसीलदार सिंह जी पकड़े गए गोली लगी उनको तो उनने भगा दिया इनको जो तुम भाग जाओ हमें तो गोली लगी हम तो भाग नहीं पाएंगे जो बच जाए वही ठीक है।
दादाजी से मान सिंह जी से? अच्छा। हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
तो जिन लोगों को ज़बरदस्ती वहाँ से भगा दिया गया। जब बाबा को मालूम पड़ा तो बाबा ने कि तुम यहाँ चले आए मुंह दिखाने और तुम चाचा को पकड़वाए आए अपने को।
ठीक है। अच्छा।
जी।
मतलब बाबा ने डांटा कि तुम तुम अपने आप भाग आए और तुम चाचा को पकड़वा दिए वहां पे।
हाँ।
अच्छा।
तो अपने रामायण जो पढ़ते थे उसको लेकर बंदूक रखे और चले गए।
हाँ।
आज तक उनका कोई पता नहीं।
बिगड़ने से ही चले गए।
जी वैसे भी वो वैसे थे थोड़े धर्मात्मा टाइप, जैसे कोई पकड़ है तो रात में अगर फिर पहरे पर जो बैठता है ना तो उनको बिठा दिया तो पकड़ को ही भगा देते थे, नहीं भाग जा तू।
हाँ। अच्छा। मतलब कोई पकड़ पक, अच्छा यहाँ पे लोग समझ नहीं पाए हो तो बता दें, जैसे कोई चीज कोई व्यक्ति अगवा किया जाता था जब गैंग द्वारा वसूली के लिए, तो उसको यहाँ पे नॉर्मल भाषा में पकड़ कहते हैं। तो हाँ?
किडनैप कर लेते ना जैसे।
हाँ किडनैप कर लेते थे। आइए बाहर आ जाइए। हाँ किडनैप कर लेते थे तो उसको पकड़ कहते हैं यहाँ पे। तो ये बता रहे हैं कि जो इनके बड़े पापा थे जो चले गए तो वो इतने अच्छे स्वभाव थे कहीं कहीं पकड़ को ही फरार करवा देते थे।
जैसे उनको पहरे पे बिठा दिया और सब सो रहे हैं तो वो पकड़ को भगा देते थे, मैं तू भाग जाए मार डालेंगे।
हाँ।
<laughs> हाँ ऐसा था उनका।
अच्छा इस, इस तरह के भी डकैत होते हैं।
हाँ।
अच्छा और पिताजी Man Singh जी के बारे में क्या कहानियां चलती हैं? लोग बताते हैं कि एक सौ पचासी हत्याएं, पुलिस वालों की भी हत्याएं हत्याओं का केस था उनके ऊपर।
नहीं गोली चलती तो हत्याएं तो होती हैं उसमें। मान सिंह बाबा ने कभी कोई गलत काम नहीं किया उस समय। लड़कियों की शादी कराना और ये सब बहुत काम करते थे, पंचायतें करना, सलाह मशवरा कराना लोगों का, आपस में झगड़े ना होने देना, बहुत काम किए उस समय।
हम्म। हम्म।
जैसे गिरोह चलाने के लिए जैसे फरार हैं वहाँ खर्चा तो कहाँ से आएगा, ज़मीन बंजर थी उस समय, ये हमारी ज़मीन अभी ये मिली है, तो उस समय खर्चा चलाने के लिए डकैती कभी नहीं डाली उनने, पकड़ करना शुरू कर दिया।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे उनने देख लिया ये कोई अच्छा पैसे वाला है तो उन्हें बीस हज़ार दे सकता है तो उससे दस हज़ार लिए और उसको छोड़ देते थे।
मतलब बंदूकों के लिए, हथियारों के लिए वो पैसा जाता था लड़कियों की शादियों में और वैसे कामों में सब।
वो पैसा क्या हो, वो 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 पैसा क्या हो, गैंग में जो जो मेंबर उनको भी खाने वाने का खर्चा के लिए।
हाँ, उनको खाने पीने का, कारतूस का खर्चा, बंदूक बंदूक लेना है, ये तो सब अधिकारियों से वैसे ही मिल जाती थी।
बंदूक कहाँ से आती थी? लूट के।
हाँ, नहीं लूट के भी कुछ मिली, कुछ खरीदी भी।
और क्या वर्दी पहनना शुरू कर दिए थे? खाकी वर्दी पहनना शुरू कर दिए थे लोग।
हाँ, खाकी वर्दी भी पहनते थे।
हम्म?
हाँ, कुछ कुछ लोग पहनते थे, सभी नहीं, वो कुछ नहीं।
हाँ, नहीं जैसा फिल्मों में दिखाया जाता है, नहीं जैसा फिल्मों में दिखाया जाता है दो तरह के, एक तो पुरानी फिल्में देखी है तो धोती और काला कपड़ा पहन के टाइप का।
नहीं, अपना जो पहनते थे कोई धोती कुर्ता और वो जो जिसको पहनना वही पहनते थे। खाकी तो ये पुलिस वुलिस की वर्दी छीन ली तो कुछ वैसे नए रंग लोग फरार हो जाते शौक में, तो उन वो ले लेते थे, वो पहनते थे ना बाकी।
हाँ। अच्छा, नए रंगरूट वाले इसका खाकी वाकी पहन लिया था।
हाँ, वो पहन लिया करते थे वैसे कुछ।
आप कभी गए बिहड़न में?
हाँ, हम तो रोज बेड़ में ही रह रहे हैं।
नहीं नहीं वैसे गए कि नहीं वैसे जैसे घर वाले गए?
नहीं, वैसे कभी नहीं गए।
अच्छा, पिताजी आपके?
हाँ ना, पिताजी भी नहीं गए।
पिताजी क्या किया आपके?
पिताजी हमारे, उनकी डेथ हो गई।
नहीं क्या करते थे मैं जान, किसान थे।
खेती। जब दादाजी फरार थे तब पिताजी हमारे ग्वालियर पढ़ा करते थे।
अच्छा
जी।
ठीक है। दादाजी फरार थे तो पिताजी ग्वालियर में पढ़ते थे। आपके आप, आप बता रहे थे कि आपके परिवार से?
हमारे दादाजी के बड़े भाई थे नवाब सिंह जी, मान सिंह जी के बड़े भाई।
अच्छा।
हाँ, उनके नाती थे रणवीर सिंह।
हाँ।
उसी टाइम वो डीआईजी सेलेक्ट हुए थे जब बाबा फरार थे।
डीआईजी सर। अच्छा, एक ही परिवार में एक डाकू भी बागी भी है आपके हिसाब से, और एक परिवार में एक पुलिस अधिकारी।
हाँ, नवाब सिंह जी भी फरार थे साथ में।
अच्छा।
हाँ, उन जो डीआईजी हैं रणवीर सिंह जी, उनके पिताजी भी फरार थे, दर्शन सिंह जी।
हाँ। अच्छा,
जी, पूरा परिवार ही था।
पूरा परिवार ही फरार था और ये पूरा परिवार ही लगभग लगभग बागी हो गया था और गैंग एक ही था।
हाँ हाँ, रणवीर सिंह ने भी उनके तो वहाँ मेरठ जो बटालियन है बीएसएफ की, उनके नाम से ही है।
हाँ।
बीएसएफ में आज भी उनके नाम की कस्में खाई जाती हैं। हम ईमानदार बनेंगे तो रणवीर सिंह जैसे बनेंगे।
हाँ।
बहुत ईमानदारी से काम किया उन्होंने।
अब यहाँ पे आ, कुछ और लोग भी हैं जो यहाँ पे लोकल स्तर पे पत्रकारिता भी करते हैं, कुछ और चीज़ें जानते भी हैं, तो हम उनसे भी थोड़ी स्थिति को समझने की, कहानियाँ सुनने की और जानने की कोशिश करेंगे। मोहन आइए भैया, आप भी आ जाइए। आखिरी गैंग यहाँ पे बीहड़ में कब खत्म हुआ?
अस्सी पचासी के करीब, पचासी छियासी में।
खत्म
हाँ ये पंजाबी सिंह वगैरह जो दो चार छोटे मोटे बागी जो हुए।
मतलब राजपूतों का जो गैंग था।
हाँ, वैसे मुख्यतः तो ख़त्म हो गया था जब तहसीलदार सिंह को जेल से छोड़ा गया था उसी समय।
अच्छा। अच्छा।
साढ़े तीन सौ करीब बागी अपने बटेश्वर में हाजिर हुए थे, सिलेंडर किया था, और साढ़े चार सौ अपने ग्वालियर फूल बाग पर, जिसमें मोहर सिंह, माधव सिंह वगैरह ये सब ठाकुर तहसीलदार सिंह के उससे ही हाजिर हुए थे।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा, यहाँ पे और लोग भी हैं जो पत्रकार उत्रकार भी हैं, तो वो लोग भी कुछ कहानियाँ बता रहे थे हमको डाकुओं के बारे में, बागियों के बारे में। अगर आ, यहाँ पे आप लोगों की बात का सम्मान करते हुए कहा जाए तो ये आ, पचासी छियासी में लोग बता रहे हैं कि जो राजपूतों का गैंग था वो ख़त्म हुआ। बीहड़ में और भी गैंग सक्रिय थे उस समय।
यहाँ Chambal में मेरा नाम रवि परियार है हाँ।
क्या नाम है दोस्त आपका पहले?
और यहाँ पर Chambal में राजपूती नहीं, हर जाति से डकैत हुए हैं, चाहे वो वाल्मीकि हो, चाहे ब्राह्मण हो, या हिंदू या मुसलमान। ऐसा नहीं है जिसने भी अत्याचार हुआ है कि एक कहावत है Chambal की कि Chambal की जे बानगी बात करें दो टूक, एक हाथ में मूछ है एक हाथ बंदूक। मूछ यानी इज्जत। जब जब यहाँ इज्जत पर आँच आई है लोगों ने हथियार उठाए। तो Chambal में जिस पर भी इज्जत पर आँच आई है, किसी भी जाति का हो, और चूंकि यहाँ पर राजपूत की बात की जाए तो ये क्षेत्र में राजपूत ज़्यादा हैं, इसलिए ज़्यादा की संख्या में यहाँ राजपूत हुए हैं। और पहले जो युग था पचास से साठ के दशक का, तो बागी युग इसलिए था कि वो बगावत की थी उन्होंने, लोगों की आवाज़ उठाई थी। जैसे बाबा Man Singh है, तो बाबा Man Singh जब डकैत रहे थे तो 500 सदस्य थे उनके गिरोह में। करौली राजस्थान से लेके चकन नगर इटावा तक उनकी हुकूमत थी।
अच्छा।
इन्हीं बीच में उन्हें मालूम पड़ जाती थी कि किसी गरीब कन्या की शादी है, तो उनके यहाँ पर जाके उस शादी के लिए जो भी धन था इतना बनता था वो देते थे और गरीब कन्याओं की शादी कराते थे।
हम्म।
यही कारण है कि बाबा की आज गांव में पूजा होती है। ठाकुर बाबा के नाम से हम लोग पूजते हैं उन्हें।
हम्म।
कहानी किस्से अपने जो दादा परदादा सबसे हमने कहानी किस्से उनके सुने हैं कि जब बाबा निकलते थे यहाँ से राजस्थान तक, तो पहले ही जो मालूम पड़ जाती थी कि उनका गिरोह आ रहा है, और जहाँ उनकी जो तंबू लगाकर रुकते थे, जिन्हें न्याय नहीं मिलता था, पुलिस से न्याय नहीं या प्रशासन से न्याय नहीं मिलता था, तो बाबा के पास जाते थे और फिर बाबा उनकी मदद करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
अच्छा, उस समय पुलिस वुलिस सिस्टम पे भरोसा कम था क्या लोगों का?
पुलिस का भरोसा बिल्कुल नहीं था कि अंग्रेजी काल की जो हुकूमत की जो पुलिस थी उससे डर लगता था। इतनी यहाँ के लोग अनपढ़ थे, जानते नहीं थे कि कानून क्या है। अगर कोई जैसे घटना हो जाती थी तो पुलिस के पास जाते, पता नहीं पुलिस कैसा बर्ताव करेगी। उससे ज़्यादा वो डकैतों पर और बागियों पर विश्वास करते थे। उनके पास जाते थे, उन्हें कोई अत्याचार करता था उनके ऊपर तो उनके पास जाते थे, उन्हें न्याय मिले और न्याय मिलता था, जो पचास साठ का युग था। फिर उसके बाद में जो नब्बे के दशक स्टार्ट हुआ तो डकैत, फिर तो कई यहाँ पर डकैत ऐसे हुए हैं जो लूटते थे, फिर विश्वास उनसे ख़त्म हुआ वहाँ पर।
हम्म। कौन थे डकैत आखिरी आखिरी डकैत कौन थे? आखिरी के तीन चार जो एक
Chambal में जो आखिरी डकैत रहे विष्णु परिहार, जो 2007 में शायद उनका इनकाउंटर हुआ था, विष्णु परिहार Chambal का, उसके बाद कोई डकैत Chambal में नहीं हुआ।
विष्णु परिहार।
विष्णु परिहार। पुलिस भी देखा जाए तो आजकल की जो पुलिस है पहले से अलग है, सर्विलांस के जरिए आजकल आसानी से पकड़े जाते हैं, तो इसलिए कोई पनप नहीं पा रहा है। पहले की पुलिस में और अब में अंतर भी है।
हम्म।
कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो कुछ समय से पुलिस सहयोग भी करने लगी है और पुलिस पर विश्वास हुआ है।
कोई बता रहा था कोई बता रहा था मुझे कि पहले पुलिस चौकी थी और Man Singh के चक्कर में थाने बना दिए गए।
ये एक विधानसभा है, बाह विधानसभा इतनी बड़ी विधानसभा नहीं है, लेकिन यहाँ पर नौ थाने हैं।
आधे से ज़्यादा थाने इसलिए हैं कि यहाँ पर जब मानसिंह बाबा जब जाते थे, पेड़ौरा है, इन गांवों में उनके तंबू लगाकर रुकते थे, तो इसलिए थाने बनाए गए। पेड़ौरा, मनसुखपुरा, बासोनी और खेड़ा राठौर, ये थाने चंबल के किनारे और यमुना के तलहटी में बने हुए हैं। तो इसलिए बनाए गए थे कि बाबा जब यहाँ रुकते थे तो सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस ने यहाँ पर इतने थाने, वैसे तो मुझे लगता है कि चार पांच थाने ही इतनी विधानसभा में होने चाहिए थे, तो ये चार थाने, नौ थाने हैं आज विधानसभा में,
एक विधानसभा में नौ थाने, काफ़ी बड़ी संख्या है।
नौ थाने हैं और दो सीओ, हाँ, दो सीओ, दो क्षेत्राधिकारी बैठते हैं, एक पिनाट एक बाहा।
अभी कोई गैंग सक्रिय है?
अभी कोई गैंग सक्रिय नहीं है।
एक हेलो गैंग आप बता रहे थे, क्या है?
जैसे चंबल का चंबल का जैसे जैसे दशक बने बदले हैं और मायने भी बदले हैं। तो यहाँ पर जब पचास से साठ के दशक में बागी युग चला था तो बगावत करते थे, लोगों के बागी उगा करते थे, लेकिन उसके बाद में डकैत युग शुरू हुआ था तो लूटते थे और जो भी पैसे वाले उनको लूट कर ले जाते, डकैत कहलाते थे। लेकिन उसके बाद में युग शुरू हुआ अपहरण करता, बिचौलियों की भूमिका से कुछ दिन दो हज़ार के जो दशक था उसमें जैसे दिल्ली, मुंबई दूर दराज से अपहरण करके लाते थे बिचौलियों की भूमिका से, और यहाँ पर उनकी फिरौती वसूली जाती थी। जैसे वहाँ से उन्होंने किसी ने यहाँ पाँच लाख के आगे के डकैत को बेच दी और वो फिर बीस से पच्चीस लाख में वो डकैत उससे वसूलते थे। ये युग हुआ। लेकिन आजकल देखा जाए तो ये 2020 का जो युग है, यहाँ पर जो दशक है, इसमें हेलो गैंग के नाम से सक्रिय हैं, जो अब लैपटॉप वाले लुटेरे हो गए यहाँ पे। और हाँ हाँ तो लैपटॉप से आसानी से ये लोग देश के कई कोनों कोनों में जो देखा जाए कई प्रदेश हैं, चंबल में बैठकर वहाँ से ये ऑनलाइन ठगी करते हैं, जिस पर पुलिस ने हालांकि शिकंजा कसा है, उन तक पहुंची है पुलिस, कई ऐसे गिरोह पकड़े हुए।
लैपटॉप वाले बागी हैं क्या? ये मतलब ये भी चम, मतलब अभी भी एक गैंग सक्रिय है, अगर ऐसे कहने के हिसाब से देखें तो अभी भी एक गैंग सक्रिय है यहाँ, हेलो गैंग।
जी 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 जी, हेलो गैंग। समय के साथ साथ चंबल के मायने भी बदलते रहे हैं।
जैसे फोर जी नेटवर्क आया है वैसे वैसे फिरौती निकालने।
जी जी, ये ऑनलाइन ठगी यहाँ से चंबल से लोग करते हैं। हालांकि पुलिस ने कई उन्हें पकड़ा है और ऐसे कई गिरोह जेल भेजे हैं।
अच्छा, और कोई मुझे कोई बता रहा था अभी यमुना और चंबल नदी के बीच का, और वो उधर फ़ोन पे बतिया रहे हैं, वही बता रहे थे। तो एक चीज़ देखी जाती है चंबल में कि जैसे आप बता रहे थे कई सारे कास्ट ने, कई सारे धर्मों ने अलग अलग गैंग बनाए हैं। तो आप भिंड मुरैना की तरफ जाइए तो उधर पहुंचिए तो और इस इलाके में पहुंचिए तो पता चलता है कि सबसे बड़ी सबसे बड़ी जो बागी थी उधर की फूलन देवी थी उस इलाके में, ठीक है, चंबल के उस इलाके में सबसे बड़ी बागी फूलन देवी थी।
जी।
तो और वो निचली जातियों से आती थी, कथित रूप से निचली जातियों से आती थी। तो <clears throat> किस आ, कैसा कोऑर्डिनेशन रहता था गैंगों के बीच में तमाम दूसरे, क्योंकि कई सारे गैंग सक्रिय रहते थे एक समय पे।
यमुना यमुना और चंबल के बीहड़ों में अंतर माना कि यमुना के जो बीहड़ में डकैत होते थे वो शेड्यूल कास्ट से ज़्यादातर होते थे और चंबल की पट्टी के सबसे ज़्यादा क्षत्रिय हैं चंबल की पट्टी में, राजपूत हैं। तो यहाँ के राजपूत गैंग ज़्यादातर पनपता था, तो उन्हें चंबल के इतना वरीयता नहीं देते थे चंबल के गैंग, जो यमुना के गैंग से डकैत हुआ करते थे।
अच्छा, चंबल के गैंग यमुना गैंग में इतना इतना बनता नहीं था।
कभी बंदी नहीं। और ज़्यादातर चंबल में वही, चंबल में सबसे ज़्यादा रखे, क्योंकि यहाँ हम जो खड़े हैं बाह तहसील में, ये मध्य प्रदेश राजस्थान का बॉर्डर है। यमुना, उटंगन और चंबल नदी के बीच बसा हुआ ये बाह तहसील है। तो यहाँ पर जो डकैत हुआ करते थे चंबल में एक बड़ी संख्या में डकैत रहते थे, वो राजपूत जाति से भी थे, ब्राह्मण जाति से भी थे, और लेकिन यमुना में बहुत ही कम ही डकैत हुए हैं। और फूलन देवी की बात की जाए तो भदरौली में ही यहाँ से ही उनका हुआ था।
हम्म
फूलन देवी सीमा परिहार है, उनका भी काफ़ी गिरोह सक्रिय रहा था।
हम्म
निर्भय गुर्जर ये नब्बे के दशक के हैं।
हम्म जी।
जगन परिहार जिन्होंने ब्राह्मणों के एक सौ एक ब्राह्मणों को मारने की कसम खाई थी, वो काफ़ी फेमस चर्चा में रहे थे।
हम्म हम्म
और एक हमारे गांव पड़ता है तासोन, वहाँ से कुछ ब्राह्मणों के कान भी काट लिए थे। वो जातिगत, हाँ जातिगत उन, हाँ तो इसीलिए ज़्यादा दिन नहीं चल पाए थे।
कान काट लिए थे, राइवलरी थी।
यहाँ जब बागी युग था, जब बाबा थे, तो कभी बाबा ने आ, किसी के साथ जातिगत वो नहीं किया था। सभी धर्मों के या जो भी है जिसे अन्याय हुआ रहा है उसके साथ उसे अपने साथ लिया था।
और क्या यार, मतलब किस्से इससे कुछ है Man Singh के बारे में आप लोगों के पास? Man Singh के किस्से क्या हैं इस पूरे गांव में? कोई बता रहा था माधो सिंह थे, जादूगर हो गए थे बाद में।
माधव सिंह यहाँ एक बासोनी थाना क्षेत्र का एक गढ़िया गांव है, माधव सिंह डकैत हुआ करते थे। वो जादू सीख गए थे और जब उन्होंने सरेंडर कर दिया था उसके बाद में वो बहुत अच्छे जादूगर कहलाए और देश के कोने कोने में उन्होंने अपनी कला, डकैत तो थे ही, लेकिन उन्होंने अपनी कला से लोगों का मन मोह लिया था कि ये भूल गए थे लोग, मनोरंजन करने लगे थे।
अच्छा अच्छा, मनोरंजन भी करने लगे थे। हाँ, कौन बता रहा था किस्से विस्से, कौन बता रहा था दोस्त?
जैसे कि
Man Singh के किस्से वगैरह जो गांव में फेमस होते हैं, जैसे लोग बता रहे थे कि शादी करवाते थे।
हाँ, वो किससे ये ये रहते थे, ये बताते हैं जो बुजुर्ग लोग बताते हैं कि जो Man Singh डकैत थे उन्हें रॉबिन हुड नाम इसलिए दिया, अंग्रेज अखबारों ने उनको नाम दिया रॉबिन हुड।
हाँ
वो रॉबिन हुड इसलिए हुए कि बताते हैं कि जो भी गरीब जो लड़कियों की शादी वो साल में सैकड़ों की तादाद में लड़कियों की शादी करते थे और कोई मतलब खुद खर्चा करते थे पूरा सारा।
अच्छा।
तो हाँ, उनका ये रहता था। और दूसरा, उनने जब भी उनका बागपना रहा चंबल में तो उनका एक इतिहास रहा कि एक तो कभी बुजुर्ग और महिला और बच्चों पर कभी अत्याचार नहीं किया। अगर जिसने भी अत्याचार किया तो वो बंदूक, उनकी बंदूक की गोली का निशाना हुआ। हाँ, वो मतलब उनका यह है कि कभी अगर किसी ने जैसे अपहरण वगैरह भी बताते हैं कि जो बुजुर्ग बताते हैं कि कभी बच्चों का अपहरण नहीं हुआ, किसी महिला पे मतलब बहुत इज्जत थी, मतलब महिलाओं के प्रति उनकी बहुत इज्जत थी, मतलब बहुत इज्जत करते थे। तो आज जो है जब भी उनका मंदिर बना है और पूजा हो रही है, लोग पूज भी रहे हैं। तो ये चीज़ें सारी थी उनकी। और जो किस्से कहानियाँ आज भी उनके जो है लोगों को जो सुनते हैं वो भी सम्मानजनक, मतलब भले ही बागी रहे मगर सम्मानजनक मतलब रहता है उनका।
और चुनाव वाला क्या किस्सा बता रहे थे दोस्त तुम?
संजय उन्नीस सौ इक्यानवे की बात थी। ज, जी जसवंत नगर से सीट से माननीय मुख्य वो मुलायम सिंह चुनाव लड़ रहे थे, उनके समक्ष बाबा तहसीलदार भी चुनाव लड़ रहे थे।
इक्यानवे की। अच्छा।
तो किसी ने सूचना दी कि वहाँ पे बूथ कैप्चरिंग की जा रही है मुलायम सिंह के द्वारा।
अच्छा।
तो उन्होंने अपनी राइफल उठाकर कि देखते हैं कैसे बूथ कैप्चरिंग हो रही है।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे जहाँ मतदान पेटिका रखी थी तो वहाँ पे अपनी गाड़ियों में भर के कुएं में पटक दी।
हम्म। कुएं में?
जी, वहाँ पे चुनाव फिर दोबारा हुआ।
अच्छा।
जी।
अच्छा। और तुम बता रहे थे यार कि कोई स्कूल स्कूल बना था, क्या हुआ था?
यहाँ ऐसा ना सर, जैसे लोग बताते हैं कि यहाँ एक गांव पड़ता है चौमर्दपुरा के पास में, एक चंबल घाटी स्कूल स्थापित हुआ था उस टाइम पे, काफ़ी साल पहले की बात।
कब की बात है?
ये काफ़ी जब सरेंडर हुए थे डकैत तो उस टाइम की बात है कि करीब 300 से 400 डकैतों को सरेंडर कराया था जो गवर्नर थे सुब्बा राव जी, तो उनके सानिध्य में हुआ था। बताते हैं कि तो उस टाइम पे कि क्या मांग थी कि अब आगे से मतलब डकैतों को मतलब ना बने और ना पनपे, तो इसके लिए क्या किया जाए, क्षेत्र में शिक्षा का विस्तार हो, तो उनके बच्चों के लिए एक स्कूल चंबल घाटी करके उस उस वक्त स्थापित किया, जो आज भी है और उसमें भी बच्चों आज भी पढ़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और वहाँ उससे शिक्षा का विस्तार भी हुआ, मगर आगे फिर उनकी कहानी जो है वहीं ख़त्म हुई और आगे नहीं चली जो शिक्षा के स्तर। मगर आज भी मतलब जैसे जो बताते हैं कि जो हमारे चंबल का जो पानी है वो उसे बोलते हैं तामसी पानी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, तामसी पानी होता है कठोर, तो अगर हम उस पानी को पीते हैं तो हमारे अंदर एक तामस पैदा होता है, मतलब तामस यानी गुस्सा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तामसी पानी इसका कठोर जल है जो हर मतलब हर आदमी बताते हैं कि नहीं झेल पाता, और तामस तभी ये है कि बगावत पैदा, बगावती मतलब पैदा हो जाता है, बगावती सो तो हाँ हाँ संभल के पीना चाहिए, बिल्कुल सही है।
हम्म। तो चंबल का पानी थोड़ा संभल के पीना चाहिए। हाँ हाँ। और अंकल जी कहाँ गए जो बता रहे थे शेर वेर कुछ मार दिया था, अंकल जी कहाँ गए वो? अच्छा वो उधर खड़े हैं। अंकल जी आप कुछ बता रहे थे शेर वेर मार दिया ऐसा कुछ?
अरे वो अपने पुरखा लोग बताते हैं कि इसमें जब वे उसमें बेड़ में रहते थे तो सर शेर कोई बता दें कि शेर के सामने कोई पड़ता नहीं है।
हम्म।
तो बताते उनने शेर मारा था उस टीले से दूसरे टीले से शेर मारने से शेर उनके पास ही आया था। ये बता दे सुनते हैं।
अच्छा शेर उनके पास आया था और शेर मार दिया था।
हाँ हाँ शेर को मारा था कि वो शेर निकलने नहीं देते शेर के पास से।
हम्म।
शेर बताते शेर को कोई मार नहीं पाता है। ये
अच्छा यहाँ पे सबके घर में कोई ना कोई बीहड़ में रह रहा ही है लगभग लगभग।
हाँ तब जंगल में शेर बहुत ज़्यादा बे जानवर रहते थे।
नहीं नहीं मैं पूछ रहा हूँ कि सबके घर में कोई ना कोई बीहड़ में रहा ही है, मतलब सब यहाँ यहाँ के लोकल लोगों में अधिकतर घर में किसी, किसी ना किसी रिलेशन बीहड़ से।
हाँ। बेड़ में बेड़ में तो घर ही है सब।
नहीं नहीं मतलब बीहड़ में मतलब बागी।
हाँ, ज़्यादातर ज़्यादातर चंबल से बागी रहे, मतलब ज़्यादातर गांव से, मतलब ये है ज़्यादातर माने तो मतलब इस पट्टी में चंबल में आओ तो सबसे ज़्यादा मतलब बागी हुए हैं किसी न किसी गांव से।
हाँ हाँ बाग हाँ पहले।
मतलब ये रहा है कि मतलब पहले रहता होगा कि भाई ये वो जैसे आज है कि कोई अधिकारी बनना है, आज कोई बनना है, तो पहले भी ये रहता होगा कि हम भी डकैत बने भैया, कि हम भी बागी बने, तो ऐसा कुछ क्रेज रहा होगा, तो ज़्यादातर गाँव से रहा होगा। मगर आज तो ज़माना बदल गया है, लोग I S I P S बनने की सोच रहे हैं वो।
हेलो गैंग भी चला रहे हैं।
हाँ।
<laughs>
अब तो बैठ में कोई लकड़ी काटने को जाने को मंजूर नहीं है। जो कहते हैं लकड़ी ले आओ, लकड़ी लेने को भी मंजूर नहीं है अब तो बैठ जाने के लिए। अब जाते ही नहीं है। घर घर सुरक्षा है, घर घर अब सिलेंडर है। अब बैठ में जाने को बच्चे भी पढ़ने के लिए स्कूल जाने को तैयार हैं, लेकिन अब
स्कूल स्कूल जाएंगे बीहड़ में जाने?
हाँ बैठ नहीं जाते।
तो ये बीहड़ की थोड़ी सी कहानियाँ थीं, डाकू Man Singh के किस्से थे जिसको लोग कहते हैं बागी थे।
अब तो बैठ में जाने को तैयार।
आपको यह प्रस्तुति कैसी लगी हम ज़रूर जानना चाहते हैं। आप Lallantop UP देख रहे थे, बहुत बहुत शुक्रिया।